यवत्माल जलिक के दिग्रश शहर में यातायत विवस्ता पूरी तरह से चर्मर आ गई है चौक चौराह के उबड़ खाबड रास्ते और वानों की बेलकाम रफ्ता से सड़क दुरगटना में बड़ोतरी हो रही है पेशे दिग्रश सवादता जुपेर खान की यह खास रिपोर्ट आत्मा फुले चौक पर दुपईया वहन आपस में टकराने से दो लोग बुरी तरह जख्मी हुए इस सड़क दुर घटना में मोपेड वहन सवार भारतनगर निवासी 60 वर्षिय मुबारक अली मलनस और वाई मेंडी निवासी युवा पार्थ दिनेश सोड़न के बुरी तरह से जख्मी हुए जिने घटना स्थल पर मौझूद लोगों ने ततकाल सरकारी अस्पताल में उपचार के लिए दाखिल किया तेरा नाम भाया जली मुबार अगली मलनस वेरे पिताजी का यापर कुगा साड़े दर समझे रहिवार के जिन एक्सीडंट हुआ जिन एक्सीडंट होते रहते हैं यहापर जो है अभी गाड़ी लखा के चले जाता लोग उसके जानने रहता है पार्किंगी विवस्ता ने वर्स्ते घराब और दुसरी बात वर्शासंगा कोई धूमिस्टाइल में गाड़ा चलाने आलो पर नियंदरन नहीं शेहर में पढ़ती हुई सडक दुरगटनाओं के पीछे एक नहीं बलकी हजारो कारण है जिसमें बदहाल सडके भी एक वज़ा बनी हुई है शेहर के मनुहार होटल के करीब बारा भई महले की और जाने वाले रास्ते पर हाल ही में नाली पर नगरपाली का दौरा बनाया गया स्लैप तो मानो सिविल इंजिनियरिंग की अजब गजब नमुना साबित हो रहा है इस स्लैप से रास्ते की लेवल बिगड गई है जो सडक दुरगटनाओं को बैठे बिठाए निमंतरन दे रही है यहां से गुजरने वाले वहां चालोकों के लिए नाली का यहां उचा स्लैप से जान का जोखिम बन गया है इसके अलावा शेहर भर में अवेट पार्किंग सहीद बेलगाम तरीके से तेज रफ्तार के साथ धूम स्टाइल में वहां दवडाने वाले युवा भी सडक हाथ सो के लिए जिम्मेदार है और इन सब के उपर सारी समस्याओं को नजर अंदास करने वाला याता यात विभाग भी अपनी सुस्ती छोड़ने को तैयार नहीं है NBCN News के लिए दिगरस से जुबैर खान की रिपोर्ट